हेलो दोस्तों वेलकम टू बाइक टिक चानल आज मैं डीटेल कंपेरेजन करने वाला हो हीरो की सूपर स्प्लेंडर 125 cc डिस्क मॉडल टॉप वेरियंट का होंडा की शाइन 125 cc डिस्क वेरियंट के साथ तो इसमें आपको क्या-क्या फीचर मिलते हैं इसकी प्राइज क्या है इन दोनों की प्राइज में आपको सिर्फ पास सुए 600 रुपय का डिफरेंस देखने को मिल जाएगा बात करते हैं होंडा की चान की यहाँ पर आपको फ्रंट में ब्लैक कलर का वाइजर मिलता है यहाँ पर होंडा का लोगो मिलता है और क्रोम की यहाँ पर हेडलाट के हालोजन टाइप इंडिकेटर्स आपको देखने को मिल जाता है वही अगर सुपर स्प्लेटर की बात करें यहाँ पर आपको फ्रंट में आप देख सकते हैं वाइजर ब्लैक मिलते हैं हीरो का लोगो मिलता है और शाहिन जैसी आपको क्रोम की टीटमेंट यहाँ पर हेडला जाते हैं बाकी डिस्क आपको नीचे की तरफ मिल जाते हैं सिंगल चैनल एबेस में बाई का जाती है और दोनों साइड में रिफ्लेक्टर मिलते हैं 8018 का ट्यूबलेस टायर आपको देखने को मिल जाता है वाइबरी की क्यालिपर मिलते हैं मटगार्ड आपको बॉली करण में देखने को मिल जाता है तो आप वही बात करते हैं सूपर स्प्लेंडर की यहाँ पर मटगार्ड देख सकते हैं काफी चोड़ा मिल जाता है टेलिस्कॉपिक सस्पेंशन आपको मिल जाते हैं क्यालिपर्स आपको बाई ब्रेक आपको फ्रंट में मिल जाता है और दोनों साइड में आपको रिफिलेक्टर मिल जाते है अलाइविल्स आपको प्लैक करण मिल जाते है और 808 के ट्यूबलेस टार मिलते है आटरा इंज के आपको अलाइविल्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं वही करते हैं शाइन की टैंग की बाद तो यहाँ पर आपको matte color में tank का color आपको देखने को मिल जाता है माकी Honda का logo आपको Chrome के treatment में देखने को मिल जाता है जो कि 3D में आपको मिलता है और यहाँ पर graphics आपको yellow और grey color में काफ़े अच्छी यहाँ पर combination इसकी देखने को मिल जाते ही, जो काफे अच्छे डिजाइन में आपको मिलता है, नीचे आपको Chrome की Treatment थोड़ी से देखने को मिल जाते ही, 125CC की नहीं जा만 पहे, पहे, बाकी 3.5L ख्रेटर को फियोल टैंग देखने को मिल जाता है, जो कि आप इसको देख सकते हैं जो काफी अच्छा color आपको मिल जाता है वही बात करते है Splendor की Super Splendor का यहाँ पर आपको logo मिलता है 3D में नहीं मिलता है बाकी Orange Color के आपको Stickering देखने को मल जाती है और Super Splendor में आपको 12 लिटर का fuel tank देखने को मल जाता है और engine आप देख सकते हैं 125cc का आपको engine मिलता है जो की 124.7cc का आपको इसमें एरकुल 4-stroke BS6 engine आपको देखने को मिल जाता है जिसके आपको Power 10.8 Nm की मिल जाती है बाकी Calendly Convertor आप देख सकते पुरा ढखा हो आपको इसमें मिल जाता है बाकी Super Splendor में आपको semi-digital meter console देखने को मिल जाता है पर इसमें काफी सारी features आपको देखने को मिल जाते है शाइन की मुकाबले यहाँ पर आप देख सकते है tripometer, odometer, clock मिलता है digital fuel gauge आपको मिलता है service reminder आपको मिलता है और यहाँ पर सबसे अच्छी बात आपको real time mileage भी देखने को मिल जाता है पर कि यहाँ engine check light newton और यहाँ पर i3S की badging और यहाँ पर headlight, order, generator का setup आपको मिलता है बाकि mirror आपको काफी अच्छी quality मिलता है और passing switch यहाँ पर आप देख सकते है indicator और horn का switch आपको मिलता है और i3S technology मिलते हैं की ज़रे से आप काफी fuel efficiency कर सकते हो तो बात कर दे seat और comfort की यहाँ पर seat आपको काफी आच्छा देखने को मिल जाता है और यहाँ पर काफी आच्छे cushion का इस्तिमाल क्या हम मिलता है, 700 eqn mm के आपको seat height देखने को मिल जाती है और shine का यहाँ पर logo मिलता है seat का ओल पर और यहाँ पर yellow color में sticker मिलते है, rear में आपको यहाँ पर gravels देखने को मिल जा है body color में और पीछे की तरफ Honda का आपको logo मिलता है, tail light आपको halogen bulb में मिल जाती है, बागी indicators आपको halogen में मिलते है और यहाँ पर suspension के अगर बात करें तो hydraulic type का suspension आपको मिलता है, और यहाँ tires आप देख सकते हैं, जो allowills आप देख सकते हैं, black color में आपको मिल जाते है, matte black में 818 का आपको same profile का tubeless tire देखने को मिलता है, 18 range के allowills आपको मिलते है, 130 mm का आपको drum brake मिल जाता है, और बाकी exhausteur आप देख सकते है, chrome के ऊपर finishing में आपको देखने को मिल जाता है, जो bike के look को और भी enhance करता है, बाकी ESP की bashing मिलते हैं, बाकी seat आपको काफी, लंबा और काफी चोड़ा देखने को मिल जाता है, जो कि family type bike पावाई का थी है, उसकी जैसे आपको देखने को मिल जाता है, 700 आपको seat height यहाँ पर देखने को मिल जाता है, इसका कर्विड आपको 130 kg मिल जाता है, जो कि shine से आपको 8 kg भारी मिल जाती है और यहाँ पर काफी अच्छे orange color में graphics मिलते हैं, hero का logo मिलता है पीछे की तरब आप देख सकते हैं, gravels आपको काफी अच्छे coloring में देखने को मिल जाते हैं, बाकी tail light आपको halogen में मिल जाती है, bulb बे आपको halogen मिल जाती है, थोड़े से flexible मिलते है बाकी यह 5 step adjustable आपको hydraulic type के suspension देखने को मिल जाते हैं, बाकी यह टायर में आपको थोड़ा सा अंतर देखने को मिलता है, 90-98 के आपको tubeless tire मिलते है, अटायर इंश के halawills आपको मिलते है, और 130 mm के आपको drum brake variant देखने को मिल जाता है, बाकी एक्जास्टर में आपको कोई भी changes यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है सेम आपको shine जैसे ही chrome की finishing यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते है, बाकी kickstart और self-start मिश्चाइन आपको दोनों में मिल जाती है round clearance आपको 162 mm का देखने को मिल जाता है बाकी catalytic connector पर आपको कोई भी covering यहाँ पर देखने को बाइक में आपको power एकदम सेम मिल जाती है, बट आपको जो है, इसकी torque है, जो 0.4 इसमें आपको कम मिल जाती है जो की shine की power आपको 0.4 ज्यादा मिलती है super splender का weight आपको shine से 8 kg ज्यादा देखने को मिल जाता है और इसकी जो ground clearance है, वो भी आपको shine से लगबग ज्यादा देखने को मिल जाती है बाकी company fitted यहाँ पर sardi guard मिलता है, footress आपको मिलता है और यहाँ पर five speed gearbox मिलते है, size 10 engine cut up system मिलता है तो वही अगर shine की बात करें, shine में भी आपको sardi guard company fitted मिलता है यहाँ पर lady footress आपको मिलता है, chain sit cover आपको मिलता है और यहाँ पर आप देख सकते, footress काफ़े अच्छी quality की मिलते है five speed gearbox आपको देखने को मिल जाता है और हवा कितनी रखनी है, यह आप वहाँ पर inform किया हूँ, आप वहाँ से देख सकते बाकी insights and engine cut up system पे आपको इसमें देखने को मिल जाता है तो बात करते हैं, CB shine के price की यहाँ पर disc brake price आपको मिल जाती है 85,238 रुपेज की, एक showroom वही on road इसके price 1,196 रुपेज की मिल जाती है वही अगर super splatter के बात करें, disc variant top model की 83,168 रुपेज की मिल जाती है वही on road आपको 1,203 रुपेज की मिल जाती है यानि कि इसमें आपको ज़्यादा difference देखने को नहीं मलता है पास सवय 600 रुपेज का difference आपको इसमें देखने को मिल जाता है तो बाइक आपको कैसी लगी, आप comment box में जबरू comment करके बताए बाकि चैनल पे अगर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने विले हर एक वीडियो की notification आप तक मिल सके तो मिलते हैं इसे next news vlogs में तब तक के लिए देखते रहे